ये मुंबई एक्स्प्रेस जो कि नितिन गड़करी का सपना जो आज पूरा हो गया अभी हम दिलसाथ कलोनी दिल्दी से 160 किलो मेटर ड्राइब कर आ रहे हैं और इस रोड पर बहुत अच्छा रोड 120 किलो मेटर की स्पीड इन्होंने डैजिनेट की है और बीच बीच में कैम कैमरे लगाये हुए हैं तो कैमरे आने से पहले जो कुछ एप होती है एक रडार करके तो रडार एप को इस्टॉल कर लेते हैं तो वो आने से पहले ही कैमरा आने से पहले और वो पॉप अप करता है और ये बता भी देता है कि सामने कैमरा आने वाला है तो आप अपनी स्प स्पीड भी दिखाता है और सामने कैबरे की स्पीड भी दिखाता है और यहां 160 किलो मीटर के बाद यह हम रोड से बाहर आए यहां पर चाय रेस्टोरेंट खाना 24 आवर्स यहां खुले रहते हैं यहां पर जो गैस्ट हैं ट्रैवलर हैं वो अपनी गाड़ियां खड़ी करते हैं और यहां देखिए कि कार पार्किंग की भी बहुत अच्छी सुविदा है तो यहां पर इधर भी एक लाइन है और दूसरी में दिखाता हूं कि आपके लेप साइड में भी उतनी केपैस्टी है तो यह बह इस तो बहुत अच्छा रोड है और यहां पर यह रच्टॉरेंट है तीन रस तोरेंट लेप साइड में धिखाता हूं एक ये है एक्स्प्रेस बे एक ये है दूसरा ये एक्स्प्रेस बे है प्रस यहां स्टॉप एंड सॉप भी है कि आप रुकिए और सॉप कीजिए, सॉपिंग कीजिए हमारे ये राइट साइड में दिल्ली से आने वाला, इस साइड में दिल्ली है और ये यहां से बॉम्मे की तरफ जाता है तो नितिन गड़करी जतना बोलते हैं उतना करके भी दिखाते हैं साइड इस गवर्मेंट में ही इतनी ताकत थी कि ये दिल्ली से लेके बॉम्मे तक का एक्स्प्रेस बे बनाया है तो आप आने जाने वालों को देखते हो तो कुछ लोग यहां पर तारीफ करते हैं तो क्या बोलते हैं वो लोग बढ़िया रोड बनायी बट बढ़िया रोड में क्या ये नितिन गड़करी का नाम आता है या मोदी का नाम आता है देखें यह तो मोदी का नाम ले रहा है यह हमारे दूसरे साव है यह चाय की चुसकी लेते हुए साव कह रहे हैं बाइया यह तो नितिन गड़करी का नाम आता है मैंने भी कल एक mail की है दिल्ली में एक नाला बंद करवा के और उसके उपर रोड बनवाना है जीटी रोड के साथ साथ सारा रस खतम हो जाएगा अच्छा जिटी जी एगरी करें यह तो मैंने mail ड़ा लियों उनको दिल्ली मतलब बैंटर करते ही और एक गोत बड़ा नाला है तो दिल्ली की location क्या है जहां पर नाला है जहां पर mail डा लिया यह नंगली कुना गाउं करता है और बाइपास तक दिल्ली बाइपास तक साथ रस खतम हो ज और नितिन गड़करी जासा कोई गौवर्मेंट में नहीं है गौवर्मेंट में कहा ना कि नितिन गड़करी के तो जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है कि वो इतने हस्ते हस्ते और जो अच्छा वैसे तो नितिन गड़करी के हम भी शौकीन है और हमारे वो फेवरेट है हम जहां भी वीडियो बनाते हैं हम इसा नितिन गड़करी का नाम लेते हैं और यहां पर भी ऐसा लगता है और नितिन गड़करी मैं तो चाहता हूं कि मैं नितिन गड़करी को प्रामिस्टर के रूप में देखना चाहते हैं कोई नहीं चाहता लेकर बीजेपी भी नहीं चाहते हैं लेकिन बहुत सारे लोग सोखते हैं कि मैं तो बलके नागपुर गया नासर में वो टेंपल बना है अच्छा तो चलो आप नतिन गड़करी के बारे में इतना सोखते हैं जमीन से जुड़े हैं जमीन से जुड़े हो और अभी तक कोई भी एक करप्सन का चार्ज जो है ना वो भी कही नजर नहीं आता बहुत क्लीन नीट एंड क्लीन लीडर हैं और हस्ते हस्ते वो लाखों करोडों की बात करते हैं कि एक लाख करोड का यह बना दिया यहां बना दिया तो वो बनाते भी हैं और दिखाते भी हैं सायद उनके पास कॉंट्रेक्टर भी हैं भाईया यह आप कहा से आयो हो तो आपको इस हाइवे पर ड्राइब करने से कैसा लगा बहुत अच्छा लगा आपका साथ अरदेश का विकास बहुत बढ़िया तो आपको इसके क्रेडिट किसको देना चाहेंगे मोधी साथ को या गड़करी साथ को आपको आपनी आते तो मदा ही ना आता बात मेरी नहीं है बात है कि यह जो हाइवे बना मुंबई हाइवे इसका क्रेडिट आपको देना चाहते हैं सबको सबका साथ सबका विकास तो यह कुछ नाम साथ यह नहीं लेना चाहते बट यस रोड की क्वालिटी अच्छी थी और जो बीच बीच में उन्होंने केमरे लगाये हुए है वो खराब है नहीं शेफ्टी के परंट अब यूसे आप वो कारी में बेल्ट पहन के चलाईए ना केमरे क्यों करने है आप चलो यह भी एक दरसक है जिनकी अपनी सोच हो सकती है तो कोई बात नहीं आप केमरे के फ तो केमरा लगना भी बहुत जरूरी है यहां पर एक दूसरे साब और चाय कहा है चाय कहा है यह साब भी लगता है कहीं दिल्ली से आये हुए लगते हैं क्यों भी यह कहां से आयो आप दिल्ली से आये हैं तो आपको आज कैसा लगा यहां का राइड बढ़ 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 ब यह यंगस्टर है 23 एड और यह एथा सोस्टे है कि गड़करी साब ने यह बनवाया तो इसकी क्वालिटी में कोई कमी है क्या बिल्कुल भी नहीं है इस एपस्टे हर्म के बारे में क्या कर दो बत्सकि अदे दाली है और शाम का नाम थे रड़र रडरों में आपको पता. अच्छा तो आपका चलान होने से पहले वो एक बचा देता है जो भईया तुमको यहां पर डूटी करने में कैसा लगता है अलो कैसा लगता है और आपको और यह एरिया जो हाई बे नहीं बनता तो नोकरियां भी नहीं मिलती है यहां पर हमारे साव इन चाय आपने कुलण दी पी कासा लगा चाय का सवाद अच्छा था पर जो रोर्साइड डाबे हैं उनकी चाय का सवाद ज़्यादा बेटर रखता है आँ नहीं यह भी चाय कुलण में दी तो मुझे लगता है कि इसका सौद भी अच्छा है नो डाउट तो ये दिल्दी से चल कर मुंबई तक का सफर ऐसे तो ये बारा गंटे में बताते हैं कि बारा गंटे में आप मुंबई पहुंच जाएंगे बंदे वारत ट्रेन भी ये चालू करने वाले हैं तो वो भी ट्रेन में इनका 160 की स्पीड बजाएंगे और ये रोड से जाना चाते हैं तो 120 की स्पीड और गड़करी जी की सोच देखो एक UER बनाया है अच्छा दिल्ली के चारों तरव वो अलिपुर से निकलेगा और अलिपुर से निकलके सीधा एरपोर ता गुड़ काम आता वादर गुड़ होता हुआ इधर बहुत अच्छा तीन सो फुट का रोड निकाला है अच्छा अच्छा अच्छा आपने हमारे यूट्यूब के चैनल पर जो विचार व्यक्त की है और गड़करी साब को और बोधी साब के बारे में बताया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हम अपने आगे के सफर को जारी रखते हुए और अपनी कार में फिर चलते हैं अगले वीडियो के लिए फिर इंतजार करना तब तक के लिए धन्यवाद